Welcome to my channel ITI Gyan. आज मैं आपको arc lamp की कार्यविधि तथा संरचना के बारे में बताऊंगा। तो जैसा कि नाम से ही पता चल रहा है कि arc lamp, यानी यह लैंप आर्क उत्पन्न करने पर प्रचालित होगा, यानी आर्क उत्पन्न होने पर ही प्रचालित होगा। तो इस लैंप की अगर हम संरचना के बारे में बात कर लें तो यह एक कांच का लैंप होता है, कांच का ट्यूब होता है जो कि हार्ड ग्लास का बनाया जाता है। इसमें दो इलेक्ट्रोड होते हैं आपके, और दोनों इलेक्ट्रोडों के मध्य एक आपका ये इलेक्ट्रोड फर्स्ट है, ये आपका इलेक्ट्रोड सेकंड है। दोनों इलेक्ट्रोडों के मध्य इसको इस तरह से ना बना करके आप दोनों इलेक्ट्रोडों को पास ही पास बना दीजिए। ये इलेक्ट्रोड फर्स्ट, इलेक्ट्रोड सेकंड, दोनों इलेक्ट्रोडों के मध्य कुछ गैप रखा जाता है, यानी खाली स्थान रखा जाता है। यह गैप आपका एक दशमलव पाँच एम एम से लेकर के एक दशमलव पाँच एम एम से छः एम एम तक खाली स्थान या गैप रख सकते हैं, तक गैप रखा जाता है, रखा जाता है। यह गैप इसलिए रखा जाता है ताकि दोनों इलेक्ट्रोडों के मध्य आपकी आर्क उत्पन्न की जा सके। अब इसमें सप्लाई देने के लिए हम एक हाई रेजिस्टेंस को श्रेणी में लगा देते हैं, जिसको बोलते हैं ब्लास्ट रेजिस्टेंस। और ब्लास्ट रेजिस्टेंस की मदद से, ये आपका ब्लास्ट रेजिस्टेंस है, ब्लास्ट रेजिस्टेंस की मदद से इसको हम सप्लाई देते हैं। तो जब इसमें हम सप्लाई देते हैं, डीसी सप्लाई दिया, और डीसी सप्लाई देने पर जो यह इस ब्लास्ट रेजिस्टेंस की मदद से हम करंट को लिमिट कर सकते हैं, कम ज़्यादा कर सकते हैं। और जब दो इन दोनों इलेक्ट्रोडों के मध्य ये सप्लाई दी जाती है, तो क्योंकि इन दोनों के बीच में एक गैप होता है एक दशमलव पाँच एम एम से छः एम एम तक, इसलिए इन दोनों के मध्य एक आर्क पैदा होती है, आर्क पैदा होती है। और वही आर्क आपकी क्या करती है, प्रकाश व ऊष्मा उत्पन्न करती है। इस लैंप का प्रयोग हम सिनेमा प्रोजेक्टर तथा सिनेमाघरों आदि में किया जाता है। इसकी दक्षता 20 ल्यूमेन प्रति वाट तक होती है। नेक्स्ट लैंप है आपका हेलोजन लैंप। तो हेलोजन लैंप आपका किसी भी निष्क्रिय गैस जैसे हेलोजन, जो हेलोजन परिवार है, फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन को भर करके बनाया जाता है। इसकी दक्षता 25 से 35 ल्यूमेन प्रति वाट होती है।
इसे फ्लड लाइट लैंप भी कहते हैं। इसकी दीवारें कभी काली नहीं पड़ती हैं। ये आपका हेलोजन लैंप की कार्यप्रणाली है। Thank you.